Hello everyone, welcome this video lecture. और इस वीडियो लेक्चर में आज आपके साथ हम डिस्कस करेंगे कंसेप्ट ऑफ ODD DAYS. तो आपके पास ODD DAYS क्या होता है, हम आपके जो कैलेंडर की सीरीज़ है उसका ये सेकंड लेक्चर है आपके पास। अब ODD DAYS क्या होते हैं, सिंपली आपके पास ऐसे समझा दूं, मैंने आपको बताया था कि आपके पास कोई एक वीक, कोई भी वीक हो, एक वीक में आपके पास कितने डेज़ होते हैं, सेवन डेज़ होते हैं। तो जितने नंबर ऑफ डेज़ को अगर मैं एक वीक में कन्वर्ट करता हूँ, उसके बाद मेरे पास जो नंबर ऑफ डेज़ बच जाते हैं उनको मैं बोलता हूँ ODD DAYS. तो हमेशा अगर आपको कभी भी ODD DAYS कैलकुलेट करने के लिए आएगा तो आप उसको डिवाइड करोगे सेवन के साथ। क्यों? क्योंकि आपको मैंने वही बोला कि ODD DAYS होते हैं आपके पास, मान लीजिए आपके पास कुछ नंबर ऑफ डेज़ दे रखे हैं, ठीक है, मेरे पास मान लो हंड्रेड नंबर ऑफ डेज़ दे रखे। अब इसको मैं वीक्स में चेंज कर रहा हूँ, तो एक वीक में कितने डेज़ होते हैं, सात डेज़ होते हैं, तो सात के साथ डिवाइड कर लिया। तो जब मैंने आपके पास सात के साथ डिवाइड कर लिया इस नंबर को, हंड्रेड को, तो आपके पास कुछ डेज बच जाएंगे, मतलब इसका रिमाइंडर क्या आ जाएगा, टू। तो टू आपके पास क्या आ जाएंगे, नंबर ऑफ ODD DAYS आ जाएंगे। तो आप चाहे तो इसकी डेफिनेशन भी लिख सकते हो कि the total number of the total number of days left after converting after converting any given number given number of days into weeks are called as odd day. उसको क्या बोलते हैं हम, ODD DAYS बोलते हैं। तो ये आपका आ गया ODD DAYS का बेसिक। अभी आपको अच्छे से, I hope कि आपको अच्छे से जो बेसिक मैंने टर्म्स बताई वो क्लियर हो गई। अब देखो, जैसे मैं आपको पूछ लेता हूँ, आपके पास मैं नंबर ऑफ डेज लिख लेता हूँ, कुछ भी मान लीजिए मैं देता हूँ आपके पास थर्टी फोर डेज। तो मैं आपको बोलता हूँ थर्टी फोर डेज में मुझे बताओ आपके पास कितने नंबर ऑफ ODD DAYS होंगे। तो सबसे पहले क्या करोगे आप, अब मैंने क्या कहा कि ODD DAYS होते हैं आपके पास, जैसे थर्टी फोर डेज हैं, तो इन थर्टी फोर डेज में को आप वीक्स में चेंज करोगे। तो वीक में चेंज करने के बाद आपके पास जो लेफ्ट नंबर ऑफ डेज बचेंगे वो आपके पास ODD DAYS होंगे। तो आप इसको वीक में कैसे चेंज करोगे, एक वीक में आपके पास कितने डेज होते हैं, सेवन होते हैं, तो thirty seven divide by sorry thirty four divide by seven कर लोगे आपके पास। तो आपके पास यहाँ पे आप रिमाइंडर ही आप लिखोगे, क्योंकि आपके पास बाकी नंबर ऑफ तो वीक में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो सेवन इंटू फोर हो जाएगा आपके पास ट्वेंटी एट, रिमाइंडर आ गया six, number of ODD DAYS कितने आ गए आपके पास सिक्स, सिक्स के आ गया आपके पास नंबर ऑफ ऑड।
इसी तरह से आपके पास मान लीजिए मैं आपको एक और नंबर बोल देता हूँ, जैसे आपके पास नंबर है, आपके पास मैं बोल देता हूँ 94 डेज़। 94 डेज़ में आपको number of odd days calculate करने हैं। तो आप क्या करोगे, 94 डिवाइड बाई 7 कर लोगे। अब आपके पास 94 डिवाइड बाई 7, इससे आपके पास कुछ नंबर ऑफ वीक्स आ जाएंगे। वीक्स तो हमें चाहिए नहीं, हमें चाहिए कितने आपके पास डेज जो है वो लेफ्ट ओवर रह रहे हैं। तो सेवन इंटू थर्टीन आ जाता है आपके पास 91, रिमाइंडर आता है 3, तो 3 क्या है आपके पास नंबर ऑफ ODD DAYS आते हैं, ठीक है। इसी तरह से मान लीजिए आपके पास मैं बोल देता हूँ आपको 100 डेज है, तो 100 डेज में आप कैसे चेक करोगे, 100 डिवाइड बाई 7 कर लोगे तो 14 के साथ आपके पास कंप्लीट डिविजिबल होता है, तो नंबर ऑफ ODD DAYS कितने आ जाएंगे, 2, 2 हैं आपके पास नंबर ऑफ ODD DAYS. इस तरह से आप ODD DAYS जो है वो बेसिकली कैलकुलेट करते हो। आप देखो आपके पास कुछ टर्म्स होती हैं, आपके पास एक आपके पास मैंने आपको जो भी ईयर होता है उसको मैंने क्लासीफाई करके बताया था आपके पास दो ईयर्स में। तो एक आपको मैं बताया था एक नॉर्मल ईयर होता है आपके पास और एक होता है आपके पास लीप ईयर। एक नॉर्मल ईयर और एक आपके पास लीप ईयर। अब जैसे देखो मैं आपके पास यहाँ पे लिखता हूँ 365 डेज। 365 डेज को आप डिवाइड करोगे किसके साथ, 7 के साथ। कितने आपके पास नंबर ऑफ ODD DAYS आएंगे, 365 को 7 के साथ डिवाइड करोगे तो 5 के साथ डिवाइड करोगे 35, 1, फिर 2 के साथ 14, 1। तो आपके पास ODD DAYS कितने आ रहे हैं, 1 ODD DAYS आ रहे हैं। तो जब कभी भी आपके पास नॉर्मल ईयर होगा उस ईयर में आपके पास कितने ODD DAYS होते हैं, 1 ODD DAYS होते हैं। ये आप याद रखो कि आपके पास कितने ODD DAYS होते हैं, एक ODD DAYS होते हैं आपके पास। और जब आपके पास लीप ईयर आता है तो लीप ईयर के केस में आपके पास कितने डेज होते हैं, इसमें तो आपके पास 365 डेज होते हैं और यहाँ पे कितने होते हैं, 366 डेज होते हैं। तो इसमें आपके पास ODD DAYS कितने होंगे, 2 ODD DAYS होंगे। आप इतना आपको अब बेसिकली आई होप क्लियर हो गया। अब आपके पास जो ODD DAYS होते हैं, जो आपके पास ODD DAYS हैं, तो अगर मैं आपको पूछ लूँ ODD DAYS की आपके पास मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, मैक्सिमम कितने हो सकते हैं और आपके पास मिनिमम कितने हो सकते हैं। तो मैक्सिमम आपके पास आप सिंपली ऐसा देखो कि जब आप 7 के किसी नंबर के साथ डिवाइड करते हो तो आपके पास मैक्सिमम रिमाइंडर कितना रह सकता है, 6 रह सकता है। तो मैक्सिमम आपके पास कितना आ सकता है, 6, और मिनिमम कितना होता है, 0। 0 मतलब आपके पास कोई ODD DAYS नहीं है तो वो आ जाता है आपके पास 0। ये भी आप याद रखना कि अब आपके पास ODD DAYS मैक्सिमम कितना होता है और मिनिमम कितना होता है। अब यहाँ पे आपके पास कुछ एक टेबल बनता है आपके पास, वो आप याद रखिएगा, वो आपको बहुत हेल्पफुल हो सकता है कि number of odd days, number of odd days हैं आपके पास, उसके बेस पे आपके पास डेज जो होते हैं वीक्स के, उनको हम क्लासीफाई करते हैं।
सबसे पहले आपके पास ODD DAYS आपके पास मैंने कितने बताए, मिनिमम वन ज़ीरो होता है, ज़ीरो, फिर वन होता है आपके पास, फिर टू होता है, आफ्टर थ्री, फोर, फाइव और फिर ये आते हैं आपके पास नंबर ऑफ ODD DAYS. मैंने आपको बता दिए, मिनिमम वैल्यू आपके पास ज़ीरो होती है, मैक्सिमम सिक्स। जब कभी भी अगर आपके पास ODD DAYS की वैल्यू ज़ीरो है तो आप क्या बोलोगे, कौन सा डे होगा आपके पास, संडे होगा, ठीक है। अगर ODD DAYS की वैल्यू वन है तो आप बोलोगे मंडे है आपके पास, ठीक है। इसी तरह से आपके पास बाकी डेज होंगे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे। अगर आपको मैं बोलता हूँ कि आपके पास नंबर ऑफ ODD DAYS जो है वो टू आ रखे हैं तो आपके पास कौन सा डे होगा, ट्यूसडे। <clears throat> अगर आपके पास फाइव है तो फ्राइडे। इस तरह से आपके पास नंबर ऑफ ODD DAYS को हम डेज में कन्वर्ट कर सकते हैं, आपको ऐसे याद रखना है। अब देखो आपके पास हम क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन आपके पास आ रहा है, टुडे इज फ्राइडे, मतलब आज क्या है आपके पास Friday. Which day of the week will be after hundred days. तो यहाँ पे एक कंसेप्ट आपके पास और भी आता है, अगर आपको आफ्टर पूछा हुआ है क्वेश्चन में, आफ्टर और बिफोर का कंसेप्ट आता है। बिफोर आपके पास क्या होता है, पहले होता है, तो आप क्या साइन यूज़ करोगे उसके लिए, सब्ट्रैक्ट वाला, और आफ्टर के लिए आप साइन यूज़ करोगे प्लस वाला। ये आता है सिंपली। अब देखो आपको वो रखा है टुडे, आज क्या आपके पास फ्राइडे है, तो आपको पूछा कौन सा डे वीक का आपको हंड्रेड डेज के बाद होगा। आफ्टर तो मतलब प्लस का साइन लगेगा। तो हंड्रेड डेज है, तो हंड्रेड डेज में हमें क्या पता है, हंड्रेड डेज है तो हंड्रेड डेज में आपके पास सबसे पहले आप क्या निकालोगे, हंड्रेड डेज में आपके पास कितने ODD DAYS होते हैं। तो हंड्रेड डेज में आपको पता है कितने ODD DAYS होते हैं, टू ODD DAYS, क्योंकि नाइन्टी एट तो आपके पास मतलब फोर्टीन वीक्स के इक्वल्स टू आ गए, तो टू ODD DAYS आ गए। अब टू ODD DAYS आ गए, आपके पास फ्राइडे है, तो फ्राइडे है और आपके पास क्वेश्चन में क्या है, आफ्टर है, तो प्लस हो जाएगा, तो ऑड डे कितने आ रहे हैं आपके पास टू, टू ODD DAYS. अब आपके पास फ्राइडे के दो ODD DAYS कितने होंगे, मतलब सैटरडे और संडे, तो आपके पास सॉल्यूशन क्या आ जाएगा इसका, संडे। तो हंड्रेड डेज के बाद आपके पास जो डे होगा वीक का वो कौन सा हो जाएगा आपके पास, संडे हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास टुडे इज संडे, मतलब आज संडे है, तो which day of the week was before, तो बिफोर आएगा तो आपके पास माइनस और आफ्टर आएगा तो आपके पास प्लस को डिटरमाइन करना है। तो अब आपके पास देखते हैं हम 93 डेज, तो 93 डेज में सबसे पहले आप ODD DAYS चेक कीजिए, तो 93 को आप सेवन के साथ डिवाइड कीजिए, 91 तक आपके पास कंप्लीटली होगा, मतलब 13 वीक्स आगे, तो नंबर ऑफ ODD DAYS कितने आ रहे हैं आपके पास, टू ODD DAYS आ रहे हैं। अब बिफोर है तो माइनस का साइन आएगा, तो संडे में से आप माइनस टू ODD DAYS कर दीजिए, आपके पास क्या आएगा, संडे है तो पहले दिन आ गया सैटरडे, पहले दिन आ गया उससे फ्राइडे, तो आपके पास इस क्वेश्चन का सोल्यूशन कितना आ गया, फ्राइडे।
इस टाइप क्वेश्चन आपको जो है मेनली बहुत बार जो है वो ssc वगैरह के एग्जाम में ये क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। इस क्वेश्चन का सोल्यूशन कितना आ गया आपके पास। अब देखते हैं आपके पास नेक्स्ट टॉपिक आता है आपके पास odd day, odd days in a century years, odd day in a century year, कितने आपके पास ऑड डेज होते हैं सेंचुरी ईयर में। इसके लिए मैं आपके पास तीन चार टर्म्स लिखता हूँ आपके पास, वो आप याद रख लीजिए। उसके बाद आपके पास देखिए क्या होगा, जब कभी भी आपके पास हंड्रेड ईयर्स आएंगे, हंड्रेड ईयर्स, तो हंड्रेड ईयर्स में आप याद रखोगे आपके पास कितने ऑड ईयर्स होते हैं, डेज होते हैं मतलब। उसके बाद two hundred years, three hundred years और फिर आता है आपके पास फोर हंड्रेड ईयर। अब हंड्रेड ईयर जब आएगा आपने हमेशा याद रखना है आपके पास नंबर ऑफ ऑड डेज कितने होते हैं, फाइव, टू हंड्रेड ईयर में थ्री, थ्री हंड्रेड ईयर में वन और फोर हंड्रेड ईयर में जीरो होते हैं। ये आपको हमेशा याद रखना है ये वाली चीज़। अब आप बोलोगे ये कैसे होता है, तो आपको मैं सिंपली के बेस में समझाता हूँ। तो जैसे मैंने आपको समझाया हुआ था लास्ट लेक्चर में कि आपके पास हंड्रेड ईयर्स हैं, तो हंड्रेड ईयर्स में आपके पास कितने लीप ईयर्स होते हैं, तो आपको मैंने बताया था कितने होते हैं, ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स होते हैं सिंपली। अब ट्वेंटी फोर लीप ईयर हैं और सौ साल में अगर आपके पास ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स हैं तो सेवेंटी सिक्स क्या होंगे आपके पास, ऑर्डिनरी ईयर्स होंगे। अब एक लीप ईयर मैंने आपको बताया कि कितने आपके पास नंबर ऑफ ऑड डेज होंगे, टू, और ऑर्डिनरी में कितने होते हैं, वन, तो ये आ जाएगा आपके पास फोर्टी एट टर्म और ये आ गया आपके पास सेवेंटी सिक्स। अब देखिए यहाँ पे, अब फोर्टी एट डेज में आपके पास ऑड डेज कितने आ गए, वन, तो यहाँ से आपके पास लिख लेता हूँ मैं, ये आ गया आपके पास सेवेंटी सिक्स तो आ गया ना आपके पास ऑर्डिनरी ईयर्स, तो सेवेंटी सिक्स इंटू वन हो जाएगा आपके पास सेवेंटी सिक्स। अब फोर्टी एट डेज में आपके पास ऑड डेज कितने आ गए, फोर्टी एट में आपके पास फोर्टी टू तो आपके पास होता है तो आ गया सिक्स। अब सेवेंटी सिक्स में कितना हो गया, इसमें भी सिक्स आ गया। अब सिक्स इंटू सिक्स कितना आ गया आपके पास, ट्वेल्व। अब ट्वेल्व आ गया तो मैंने आपके क्या कहा था कि मैक्सिमम ऑड डेज आपके पास जीरो, मिनिमम जीरो होते हैं, मैक्सिमम सिक्स होते हैं, तो आप इसको सेवन से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा आपके पास सेवन, और आपके पास रिमाइंडर रह जाएगा फाइव। तो आपको इस तरह से मैंने बता दिया कि आपके पास हंड्रेड ईयर में कितने आ गए, फाइव। अब टू हंड्रेड ईयर में तो मतलब फाइव इंटू टू हो जाएगा सिंपली टेन, टेन को सेवन के साथ डिवाइड करोगे कितना आ जाएगा आपके पास रिमाइंडर थ्री। उसी तरह से आपके पास यहाँ पे ये मैंने सॉल्व किया हुआ है, तो आपको समझ भी आ गई कि आप कैसे जो है इसको कैलकुलेट करोगे कि आपके पास सौ साल में कितने होते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि अगर हंड्रेड ईयर में फाइव है, टू हंड्रेड ईयर में थ्री है, थ्री हंड्रेड ईयर में वन है और फोर हंड्रेड ईयर में कितने आ रहे हैं आपके पास जीरो। इसी तरह से मैं आ-, आपको कुछ नंबर्स की पूछ लेता हूँ। जैसे आपको मैं पूछ लूँगा कि फाइव हंड्रेड ईयर्स में आपके पास बता दीजिए आपके पास कितने और डेज होंगे, सिक्स हंड्रेड ईयर्स में, सेवन हंड्रेड ईयर्स में आपके पास कितने ODD DAYS होंगे, उसके बाद एट हंड्रेड ईयर्स। इसी तरह से आपको पूछेंगे तो आप बोलोगे फाइव हंड्रेड है तो फाइव हंड्रेड का मतलब क्या होता है आपके पास फोर हंड्रेड प्लस वन, तो फोर हंड्रेड में तो आपके पास जीरो होते हैं, तो मतलब आपके पास रिमाइंडर हंड्रेड ही आ रहा है, तो हंड्रेड में कितना आ जाएंगे फाइव। अब सिक्स है तो ODD DAYS, अब सिक्स आता है मतलब two hundred, two hundred equals to आ गया तो आपके पास थ्री ODD DAYS आ गए। आप चाहे तो कैलकुलेट भी कर सकते हो। सेवन हंड्रेड आ गया तो कितने आ गए आपके पास वन ODD DAYS, और एट हंड्रेड आ गया तो इसका मतलब आ गया आपके पास कितने ODD DAYS होंगे, जीरो ODD DAYS होंगे। अब देखो आप यहाँ पे एक चीज़ जो है वो नोट डाउन कर रहे होंगे कि जब कभी भी आपके पास मल्टीपल ऑफ फोर हंड्रेड आएगा, मैं लिख लेता हूँ कि जब कभी भी आपके पास क्या आएगा, मल्टीपल ऑफ फोर हंड्रेड ईयर्स आएगा, फोर हंड्रेड ईयर्स, उसमें क्या होंगे आपके पास जीरो ODD DAYS होंगे। जब कभी भी आपके पास फोर हंड्रेड का मल्टीपल ईयर कोई भी होगा उसमें आपके पास ODD DAYS कितने होंगे, जीरो। इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अब आपको मान लीजिए मैं पूछ लेता हूँ आपके पास कि मुझे बता दीजिए आप, आपके पास नाइनटीन हंड्रेड ईयर्स में कितने ODD DAYS हैं, ट्वेंटी नाइन हंड्रेड ईयर में कितने ऑड, उसके बाद मान लीजिए आपके पास फिफ्टीन हंड्रेड ईयर्स में कितने ODD DAYS हैं, और कर लीजिए आप फोर्टी थ्री हंड्रेड में कितने आपके पास ODD DAYS हैं। ये आपके पास कुछ क्वेश्चन। अब देखो इसको मतलब मेरा करने का मेन, इसको मैं सॉल्व कैसे करता हूँ, नाइनटीन हंड्रेड है तो मैं नाइनटीन हंड्रेड को क्या लिख सकता हूँ, सिक्सटीन हंड्रेड प्लस थ्री हंड्रेड। अब मुझे पता है सिक्सटीन हंड्रेड तो जो फोर हंड्रेड के मल्टीपल है उसमें तो जीरो डेज होंगे। अब थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड में मुझे पता है कितना होते हैं वन। आप सिंपली बोलोगे कि नाइनटीन हंड्रेड में आपके पास कितने ODD DAYS होंगे, वन ODD DAYS होंगे। अब ट्वेंटी नाइन है तो ट्वेंटी नाइन से पहले आपके पास कौन सा फोर हंड्रेड का मल्टीपल आता है, ट्वेंटी एट, तो फिर आ गया ट्वेंटी एट प्लस वन, तो प्लस वन का मतलब एक में कितने आ जाते हैं आपके फाइव ODD DAYS. तो अगर जब कभी भी आपके पास ट्वेंटी नाइन हंड्रेड ईयर्स दे रखे हैं तो आपके पास कितने हो जाएंगे, फाइव ODD DAYS हो जाएंगे। अब फिफ्टीन हंड्रेड ईयर्स है तो मतलब sixteen hundred minus one, three, three में कितना आ जाता है आपके पास वन ODD DAYS. फिफ्टीन हंड्रेड ईयर्स में कितने आ गए आपके पास वन ODD DAYS आ गए। अब इसी तरह से आपके पास फोर्टी थ्री हंड्रेड है, फोर्टी थ्री हंड्रेड आ गया, फोर फोर्टी प्लस थ्री तो मतलब थ्री आ रहा है, तो फिर आपके पास थ्री पे कितने हो जाएंगे, वन ODD DAYS होंगे। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओगे आपके पास कि थर्टी फोर हंड्रेड ईयर्स में आपके पास कितने हैं वीक ईयर्स ODD DAYS होते हैं, कितने आपके पास ODD DAYS होते हैं, ये आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है आपके पास। तो आई होप आपको बेसिकली जो मैंने आइडिया बताना था आपके पास कि आपके पास नंबर ऑफ ODD DAYS आप कैसे कैलकुलेट करते हो, उसके बाद आपके पास number of ODD DAYS in a century में आप कैसे कैलकुलेट करते हो। अब देखो इस टाइप का भी आपके पास कंसेप्ट आता है, द लास्ट डे। जब कभी भी आपके पास लास्ट डे पूछे तो इसका मतलब हमेशा आपके पास क्या होता है, ODD DAYS होते हैं, ठीक है। The last day of the century leap year will be, अब सेंचुरी का लीप ईयर बोल रहा है आपके पास, ध्यान दीजिएगा आप क्वेश्चन में, last day of the century leap year will be. अब सेंचुरी का लीप ईयर देखो, सेंचुरी का लीप ईयर, सेंचुरी का लीप ईयर कौन कौन सा बताया मैंने आपको, जैसे बताया था 400 हो जाएगा, 800 हो जाएगा, 1200 हो जाएगा, 1600 हो जाएगा, उसके बाद 2000 हो जाएगा। और इनके लास्ट डे क्या होता है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर, थर्टी फर्स्ट दिसंबर, सबका यही होगा ना आपके पास थर्टी फर्स्ट दिसंबर। तो आपको यही डेट निकालना है आपके पास कि मतलब थर्टी फर्स्ट दिसंबर में को आपके पास सेंचुरी लीप ईयर में क्या डे होगा। तो अब आपको सिंपली पता है सेंचुरी लीप ईयर है, तो सेंचुरी लीप ईयर में आपके पास कितने ODD DAYS होते हैं, सेंचुरी लीप ईयर में आपके पास कितने ODD DAYS होते हैं आपके पास ज़ीरो, आपके पास होते हैं ज़ीरो, आपको पता है ज़ीरो है। तो ज़ीरो जब भी आता है आपके पास, तो मैंने आपको कहा था कि ज़ीरो जब भी आता है आपके पास ODD DAYS में, ODD DAYS में देखो मैंने आपको बताया था जब भी आपके पास number of ODD DAYS zero आते हैं तो आपके पास डे कौन सा होता है, संडे। तो आपके पास हमेशा क्या आ जाएगा, संडे आ जाएगा। कौन सा हो जाएगा आपके पास सॉल्यूशन इस क्वेश्चन का, संडे। आपको बी ऑप्शन क्या है आपके पास, संडे। तो ये आप याद रखोगे, जब कभी आपको last day of the century leap year पूछे तो सेंचुरी लीप ईयर का मतलब आ गया आपके पास जो आपके पास 400, 800, 1200 ये आगे, और लास्ट डे आ गया थर्टी फर्स्ट दिसंबर। अब इनमें ODD DAYS, अब आपको पता है इनमें ODD DAYS कितने होते हैं, ज़ीरो होते हैं। तो ज़ीरो पे आपके पास कौन सा डे आता है, संडे। तो इसका सोल्यूशन क्या हो जाएगा आपके पास, संडे आ जाएगा। आप देखो क्वेश्चन आ रहा है how many ODD DAYS are there in 71 day. 71 है, 7 के साथ डिवाइड करोगे तो 10 के साथ हो जाएगा, तो 10 वीक्स आगे, और ODD DAYS कितने आ रहे हैं आपके पास लेफ्ट, 1 तो आ रहा है आपके पास 1 इसका सॉल्यूशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है find the number of odd day in 48 years और find the number of odd days in 48 years. Simple question है आपके पास। देखो सबसे पहले 48 ईयर्स, तो 48 ईयर्स हैं। सबसे पहले इसमें आपके पास दो ही कंसेप्ट आ जाएंगे इसमें, एक आपके पास इनमें कुछ लीप ईयर्स होंगे और कुछ नॉर्मल ईयर होंगे। तो 48 को मैं अगर 4 के साथ डिवाइड कर लूँ तो आपके पास कितने ईयर्स आ जाएंगे, 12 और 36 आएंगे नॉर्मल। अभी जो 12 हैं ये क्या है आपके पास, लीप ईयर्स हैं, और 36 आपके पास ऑर्डिनरी ईयर्स हैं। अब एक लीप ईयर में आपको पता है कितने नंबर ऑफ ODD DAYS होते हैं, 2, तो ये आ जाएगा आपके पास 24, और एक ऑर्डिनरी ईयर में एक ही ODD DAYS होते हैं तो ये आ जाएगा आपके पास 36। तो आप चाहे तो इन दोनों का समेशन भी कर सकते हो, 4 और 6 आ गया 10, तो ये आ गया 60। अब आपके पास नंबर ऑफ टोटल डेज कितने आ गए, अब सिक्सटी में आपको पता है टोटल ऑड डेज कितने होते हैं, फिफ्टी सिक्स, और कितना आ जाता है आपके पास फोर। आपके पास कितना आ गया, फिफ्टी सिक्स के साथ डिवाइड कर लोगे ना तो सेवन एट के साथ आ जाएगा, तो एट वीक और फोर ऑड डेज आ रहे हैं। तो आपको यही पूछा था कि फोर्टी एट ईयर्स में आपके पास कितने ऑड डेज होंगे, फोर। तो आपके पास सोल्यूशन कितना आ गया इसका, सिंपली फोर आ गया। अब आपको पूछा फोर्टी नाइन ईयर्स में, तो फोर्टी नाइन ईयर, तो यहाँ तक तो आपके पास लीप ईयर था फोर्टी एट, फिर अगला ईयर क्या हो गया आपके पास ऑर्डिनरी ईयर, सिंपली हो जाएगा आपके पास फोर प्लस वन कितना आ जाएगा आपके पास five. Number of odd days कितने हो जाएंगे फोर्टी नाइन ईयर में, फाइव हो जाएंगे आप, ठीक है। अब देखते हैं आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन। अब बोल रहा है the number of odd day in a non leap year. अब नॉन लीप ईयर कौन सा होता है आपके पास, सिंपली ऑर्डिनरी ईयर। अब मैं आपको बताया ऑर्डिनरी ईयर में क्या होता है आपके पास थ्री सिक्सटी फाइव डेज होते हैं। थ्री सिक्सटी फाइव डेज को आप सिंपली कन्वर्ट कर लो, तो आपको मैंने ऐसे बता दिया कि आपके पास कितने ऑड डेज होते हैं, वन ऑड डेज होते हैं नॉन लीप ईयर में। तो वन आ जाएगा आपके पास इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। अब आ रहा है आपके पास how many odd days in thousand year. अब आपको देखो थाउजेंड ईयर है, तो थाउजेंड ईयर का मैंने आपको बता दिया क्या होता है आपके पास एट हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड, तो एट हंड्रेड में तो आपको पता है ज़ीरो होंगे। अब टू हंड्रेड में कितने होते हैं आपके पास, टू हंड्रेड में होते हैं आपके पास थ्री, तो ज़ीरो प्लस थ्री कितना आ गया आपके पास, आपके पास थाउजेंड ईयर में कितने ऑड ईयर्स होंगे, ऑड डेज होंगे सॉरी थ्री। अब उसी तरह से सेवन हंड्रेड में कितने होंगे, तो सेवन हंड्रेड को क्या लिख सकते हो आप, फोर हंड्रेड प्लस थ्री हंड्रेड, और थ्री हंड्रेड मैंने आपको बताया कितने होते हैं, वन होते हैं, तो आपके पास आ जाएगा वन। मैं आपको फिर बता देता हूँ, अगर हंड्रेड ईयर्स होंगे, अगर आपके पास टू हंड्रेड ईयर्स है, इधर से आपके पास अगर थ्री हंड्रेड ईयर्स है या आपके पास फोर हंड्रेड ईयर्स है, तो आपके पास नंबर ऑफ ऑड डेज कितने आएंगे। अगर हंड्रेड ईयर्स है तो आपके पास फाइव ऑड डेज आएंगे, तो हमें ऑड डेज कितने फाइव, अगर टू हंड्रेड ईयर है तो थ्री आएंगे, थ्री हंड्रेड ईयर है तो वन आएंगे, और फोर हंड्रेड ईयर है तो जीरो ऑड डेज आएंगे। इसी पैटर्न बेस्ड हमने ये सॉल्व। अब वही क्वेश्चन आ रहा है आपको सेवनटीन हंड्रेड ईयर में कितने आएंगे, सेवनटीन हंड्रेड ईयर क्या आता है, sixteen hundred year plus hundred year, तो हंड्रेड ईयर में कितने आते हैं फाइव, सोल्यूशन हो जाएगा आपके पास फाइव। अब देखो क्वेश्चन आ रहा है today is Monday, which day of the week will be after sixty one day. After किसको डिनोट करता है, एडिशन को, तो सिक्सटी वन को सेवन के साथ डिवाइड कीजिएगा तो फिफ्टी सिक्स, तो मतलब एट वीक्स तो हो गए आपके पास, और उसके बाद कितने नंबर ऑफ डेज बच रहे हैं आपके पास, फाइव और डेज आ रहे हैं, फाइव, फाइव और डेज आ रहे हैं आपके पास। अब आपके पास गिवन डे कौन सा था, मंडे, मंडे में आप फाइव जोड़ेंगे तो Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday आ जाएगा आपके पास सैटरडे।
आपके पास आ जाएगा सोल्यूशन सैटरडे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आपके पास, the last day of the century can not be. अब देखो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आपके पास जो आपके पास आंध्र प्रदेश या कौन सी स्टेट में का पीएससी का एग्जाम था उसमें आपके पास ये क्वेश्चन आ रखा था। तो last day of the century can not be. अब देखो आपके पास क्या होता है, सेंचुरी के आपके पास क्या होता है मैंने बता दिया, हंड्रेड ईयर्स होता है आपके पास एक सेंचुरी ईयर, उसके बाद टू हंड्रेड ईयर होती है आपके पास सेंचुरी, सॉरी, उसके बाद आपके पास थ्री हंड्रेड ईयर्स भी सेंचुरी ईयर होता है, फोर हंड्रेड ईयर भी आपके पास क्या होता है सेंचुरी ईयर। अब आपके पास इन ईयर में आपके पास नंबर ऑफ ऑड डेज होते हैं, हंड्रेड है तो आपके पास फाइव ऑड डेज होंगे, ईयर है आपके पास सेंचुरी ईयर है, आपके पास सेंचुरी ईयर है और यहाँ पे आपके पास ऑड डेज। जब हंड्रेड होगा तो फाइव होंगे, टू हंड्रेड वाले केस में थ्री होंगे, थ्री हंड्रेड केस में वन होंगे और फोर हंड्रेड केस में ज़ीरो होंगे। तो अब आपके पास देखते हैं हम, जब आपके पास मैंने आपको कहा कि ज़ीरो ऑड डेज होते हैं तो आपके पास कौन सा डे होता है, संडे होता है। जब वन ऑड डेज होते हैं तो उस टाइम कौन सा आता है, मंडे। उसके बाद थ्री पे कौन सा आता है, वेडनेसडे, और फाइव पे आता है आपके पास फ्राइडे। तो ये तो आपके पास लास्ट डे होते हैं। लास्ट डे का मतलब मैंने आपको सिंपली बता दिया क्या होता है आपके पास, ऑड डेज, ऑड डेज हो गया। तो अब आपको पूछा इनमें से कौन सा जो है वो लास्ट डे नहीं हो सकता, तो मंडे भी होता है, मंडे भी होता है, वेडनेसडे भी होता है, फ्राइडे भी होता है, तो कौन सा नहीं होता आपके पास, सैटरडे नहीं होता। सैटरडे आपके पास इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो जाए। तो इसके बाद आप देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो वही क्वेश्चन है आपके पास कि सिक्स हंड्रेड ईयर में कौन सा लास्ट डे होगा। सिक्स हंड्रेड ईयर क्या आता है आपके पास, लास्ट डे मतलब ऑड ईयर, ऑड डेज। तो सिक्स हंड्रेड ईयर में कितने ऑड डेज होते हैं आपके पास, four hundred plus two hundred, two hundred में कितने आ जाते हैं आपके पास, three, three odd days. Three odd days का मतलब आपके पास कौन सा डे हो जाएगा, वेडनेसडे। ये आपके पास कौन सा हो जाएगा, वेडनेस, वेडनेसडे, ठीक है। अब सेवन हंड्रेड ईयर है तो लास्ट डे का मतलब आ गया आपके पास ऑड डे। अब सेवन हंड्रेड ईयर है तो सेवन हंड्रेड ईयर आ गया फोर हंड्रेड प्लस थ्री हंड्रेड, तो थ्री हंड्रेड में कितने आपके पास ऑड डेज होते हैं, one odd day. One odd day का मतलब आ गया आपके पास मंडे। सिंपली मंडे आपके पास ऑप्शन ए है, तो ये आपके पास करेक्ट आंसर। आप चाहे तो इस वीडियो को जैसे आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप इसको टू एक्स में भी देख सकते हो, जैसे आपको कन्वीनियंट आएगा, क्योंकि आपको ये क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। अगर आपको समझ आ गया कंसेप्ट तो आप इसको टू एक्स में फास्ट करके क्वेश्चन देख लीजिए, नोट डाउन कीजिए, बाद में आंसर मैच कीजिएगा। अब आ रहा है आपके पास question, today is Monday, which day of the week was before one forty days. तो अब आपके पास वन फोर्टी डेज है और बिफोर भी है क्वेश्चन में, तो वन फोर्टी डेज को आप सिंपली चेंज करोगे तो आपके पास कितने ऑड डेज आएंगे, जीरो ऑड डेज।
तो ज़ीरो ODD DAYS का मतलब आपके पास कोई भी चेंज नहीं होगी। आपके पास अगर आफ्टर भी दे रखा है या बिफोर कुछ भी दे रखा है तो ज़ीरो ODD DAYS है तो कुछ भी चेंज नहीं होगा। तो अगर आज मंडे था, 140 दिन पहले भी आपके पास क्या होगा, मंडे ही, क्योंकि आपके पास ज़ीरो ODD DAYS आ रहे हैं ना, तो आपके पास सेम ही रहेगा। अब देखो ये आपके पास क्वेश्चन जो है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पास। क्वेश्चन है आपके पास, if A be the number of odd day in a span of 100 years and B be the number of odd days in a span of consecutive 400 year, तो आपको क्या बताना है, फाइंड ए प्लस बी। अब आपके पास ए दे रखा है, आपके पास कोई 100 ईयर्स का स्पैन है, उसमें आपके पास कितने ODD DAYS होंगे, और बी दे रखा है आपके पास कंजिक्यूटिव 400 का स्पैन, तो बी आ रखा है आपके पास। जब भी कोई चार सौ का डिफरेंस आएगा तो मतलब वो लीप ईयर्स आ रहे हैं, तो लीप ईयर में आपके पास कितने ODD DAYS होते हैं, ज़ीरो। इतना तो आपके पास बी की वैल्यू क्लियर होगी। अब ए है तो ए है आपके पास स्पैन ऑफ 4 ईयर, अब 100 ईयर्स। अब आपके पास यहाँ पे हमारे पास कोई पर्टिकुलर टाइम यहाँ पे हमारे पास क्या है मेंशन नहीं है कि आपके पास कौन कौन सा। तो ये आपके पास हम मान लेते हैं ये आपके पास 100 ईयर है, जैसे हम नॉर्मली लेते हैं कि आपके पास 24 इसमें लीप ईयर्स होंगे और 76 क्या होंगे इसमें ऑर्डिनरी ईयर्स हैं। तो आपके पास सिंपली इसमें ODD DAYS कितने आ जाएंगे, 5 ODD DAYS आएंगे, 5 ODD DAYS होंगे। अब क्या पता यहाँ पे आपके पास मान लीजिए ये 100 जो ये आपके पास लास्ट ईयर था ये भी अगर लीप ईयर हो जाता है तो आपके पास नंबर ऑफ ODD DAYS कितने हो जाते हैं फिर उस केस में, अगर ये वाला ईयर if last year क्या होता है आपके पास लीप ईयर आ जाता है तो आपके पास ODD DAYS कितने हो जाते हैं, ODD DAYS आपके पास 6 ODD DAYS हो जाते हैं, 6 ODD DAYS होता है। तो हमारे पास क्या मतलब सर्टेन टाइम जो है वो क्लियरली हमारे पास क्वेश्चन में मेंशन नहीं है। तो क्या हमारे पास इस क्वेश्चन को सॉल्व आगे कर पाना पॉसिबल है, नहीं है। तो आप सिंपली इसका क्या बताओगे, सोल्यूशन हो जाएगा इसका कांट बी डिटरमाइंड। हम इसको डिटरमाइन ही नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास वेरिएशन आ रहा है। हमारे पास हम देख रहे हैं अगर नॉर्मल केस ले रहे हैं तो हमारे पास 5 ODD DAYS आ रहे हैं, अगर हम उसमें लास्ट वाला ईयर जो है उसको लीप ईयर मान रहे हैं तो आपके पास 6 ODD DAYS आ रहे हैं, तो हम इसको सिंपली सॉल्व नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपके पास इस क्या आ जाएगा, आपके सिंपली सॉल्यूशन आ जाएगा कांट बी डिटरमाइंड। अब देखते हैं आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन। अब आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how many odd days are there from 1950 to 1999। अब इसमें हमने ODD DAYS कैलकुलेट करने हैं। ODD DAYS कैलकुलेट करने से पहले सबसे पहले यहाँ पे हम नंबर ऑफ ईयर्स कैलकुलेट करते हैं। जब भी कभी आपके पास नंबर ऑफ टर्म्स आपने कैलकुलेट करनी होगी, सबसे पहले आप जो बड़ा वाला नंबर है उसको लिख लीजिए, वो छोटा वाला नंबर। अब आपको पता है इनमें डिफरेंस कितने एक साल का होता है, एक एक साल का होता है, तो 1 के साथ डिविजिबल होती है। तो आप सिंपली इन दो टर्म्स को सेपरेट कर लीजिए।
और फिर उसमें वन ऐड कर दीजिए, तो आपके पास क्या आ जाते हैं, नंबर ऑफ टर्म्स या नंबर ऑफ ईयर्स आ गए। कितने आ गए आपके पास नंबर ऑफ ईयर्स का डिफरेंस है फिफ्टी। अब आपके पास पचास साल का डिफरेंस है। अब इनमें आपके पास कुछ पचास साल में आपके पास लीप भी होंगे और कुछ आपके पास ऑर्डिनरी भी होंगे। अब आपके पास लीप ईयर कौन सा होगा, सिंपल आपको पता है नाइनटीन फिफ्टी टू होगा, और आपके पास लास्ट कौन सा होगा नाइनटीन नाइन्टी सिक्स, क्योंकि उसके बाद दो हज़ार ही आएगा आपके पास। अब आपको पता है लास्ट में मैंने फोर की डिविजिबिलिटी बताई थी, तो आप लास्ट के टू डिजिट देखिए फिफ्टी टू, फिफ्टी टू कितने से डिविजिबल होता है फोर के केस में, थर्टीन के केस से, और नाइन्टी सिक्स होता है आपके पास ट्वेंटी फोर। तो अब आपको फोर के टर्म्स के लिए, मतलब आपको लीप ईयर के नंबर ऑफ ईयर्स निकालने हैं, तो क्या करोगे twenty four minus thirteen plus one, तो आ गया आपके पास ट्वेल्व। तो अब आपके पास ये जो फिफ्टी ईयर्स आ रखे हैं, फिफ्टी ईयर्स हैं आपके पास, इनमें से आपके पास आपको इतना तो पता चल गया जिसमें आपके पास क्या है ट्वेल्व लीप ईयर्स हैं और थर्टी एट क्या है आपके पास नॉर्मल या ऑर्डिनरी ईयर है, ऑर्डिनरी ईयर्स है। अब अगर आपके पास लीप ईयर है बारह, तो एक लीप ईयर में आपके पास नंबर ऑफ ऑड डेज कितने होते हैं टू, तो टोटल ऑड डेज कितने हो जाएंगे आपके पास ट्वेंटी फोर, और ऑर्डिनरी में कितने होते हैं एक, तो आ गया थर्टी। अब आप ट्वेंटी फोर में सिंपली यहाँ से भी चेक कर सकते हो, ये दोनों का सम कीजिए, वरना आप सिंपली कैलकुलेशन क्यों ज़्यादा करनी, आप यहीं पे चेक कीजिए। अब ट्वेंटी फोर में कितने ऑड डेज होंगे आपके पास थ्री, क्योंकि थ्री वीक्स हो जाएंगे, थ्री ऑड डेज। अब थर्टी एट में कितने हो जाएंगे आपके पास थर्टी फाइव और मतलब थ्री, तो ये आपके पास कितने आ गए थ्री ऑड डेज आ गए। तो थ्री और थ्री कितने आ गए आपके पास टोटल सिक्स ऑड डेज कितने आ गए आपके पास सिक्स ऑड डेज। आपको वही पूछा था इन नंबर ऑफ ईयर्स में आपके पास कितने ऑड डेज होंगे, तो आपके पास सोल्यूशन कितना आ गया सिक्स। तो इस तरह से आपने इसको सॉल्व करना है। I hope आपको मैंने जो ऑड डेज का कंसेप्ट जो बताया आपको वो समझ आ गया। अब सेंचुरी ईयर्स में कैसे ऑड डेज निकालते हैं आपको वो वाला भी कंसेप्ट अच्छे से समझ आ गया। ठीक है, thank you, thanks for watching. इस वीडियो में हम ऑड डेज ही सीखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम कैलेंडर को और कोई टॉपिक देखेंगे जिसको आप इन डेप्थ हम उसके क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने फीडबैक आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर समझ नहीं आया तो तब भी आप बता दीजिएगा, मैं उस पर वर्क करके आपको समझाने की ट्राई करूँगा। Thank you, thanks for watching, keep learning, bye, जय हिंद।